कुतुम मिनार को निर्मान कुशलता का एक नयाब नमुना भी कहा जाता है इसका निर्मान कुतुम बिन एबक ने 1122 में किया था आज भी इसे निर्मान कुशलता का एक जीता जाकता नमुना कहा जाता है 1505 इस्वी में एक भेंकर भूकम से यह लगबग तबाह हो गई थी लेकिन इसकी मरम्मत कराए गई जिससे यह दोबारा ठीक ठाक हो गई 1503 इस्वी में एक और भूकम ने इसको बहुत ज़्यादा नुक्सान पहुचाया इसका दोबारा मरम्मत की गई अगर आप इसे देखने के लिए जाओगे तो आपको इसके अंदर और उपर नहीं जाने दिया जाएगा क्योंकि इसकी दर्वाजों को सरतारी तौर पर बंद कर दिया गया है लेकिन ऐसा क्यों किया गया आईए जानते हैं इस वीडियो में दरशल कुतुम मिनार लगभग नाव साल पुरानी है और इसे देखने आए कई लोगों ने यह दावा किया है कि इसके आसपास किसी के पास होने का एसास होता है रात के समय इस जगह पर अंजान सक्तियों के होने का दावा किया है साल 1984 से पहले कुतुम मिनार के अंदर और अंदर की सीडियों से उपर जाने दिया जाता था लेकिन 4 दिसंबर 1984 को कुछ ऐसा हुआ जिसके करण इसके दरवाजों को हमेशा के लिए बंद करना पड़ा दरसल 4 दिसंबर 1984 के दिन करीब 4 सल लोग इसके अंदर थे और सीडियों के जरिये इसके उपर चड़ रहे थे इसमें से जादतर इसकुल के बच्चे थे इसके अंदर की सीडिया इतनी छोटी है कि एक समय पर कोई एक उपर या नीचे जा सकता है इसकी इतनी उचाई होने के करण इसमें कुल 389 सीडिया भी हैं इसके अंदर रोसनी का कोई भी बाहरी स्रोत नहीं था सिर्फ बिजली के बल्फ लगाये थे लेकिन अचानक ही बिजली बंद हो गई पूरे अंधेरे में सब लोग डर गए और नीचे की तरह भागने लगे सिर्या छोटी होने के करण जल्दी से इससे उत्रा भी नहीं जा सकता था इस भगदर में 45 लोग की मौत हो गई जिसमें ज्यादादर बच्चे थे तब से कुतुम मिनार के अंदर जाना बंद कर दिया गया इसे जब भी खोलने पर विचार किया गया तो कोई न कोई हाथसा हुआ इसलिए इसे सरकारी तौर पर बंद कर दिया गया आज भी यहां रात के समय रिशर्च में पाई गई है कि कुछ अजीब सा एहसास होता है उनका तो यह भी कहना है कि उन मृत लोगों की आत्मा इस मिनार के आसपास हलका सा एहसास देती है कुछ लोग तो इसे हाजदे से पहले मिनार के अंदर जा चुके हैं उनका भी कहना है कि मिनार के अंदर हाजदे से पहले कुछ ऐसा एहसास हुआ करता था और आज भी अकेले अंदर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि आपके साथ कोई और चल रहा है वहां के प्रसासन का आज भी कहना है कि इसके अंदर किसी तरह के सेटी नहीं है इसलिए इसे बंद रखना ही आकरी उपाय है तो अंत में हमारे मन में भी यही सवाल उड़ता है कि आखीर कुतुम मिनार के अंदर वह अहसास क्या है जो हमेशा आपके साथ चलता है और क्या सच में इसी कारण कुतुम मिनार के दरवाजे को बंद किया गया है तो आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद